आज हम malai paneer बनाएँगे। आपको दिखाते हैं malai paneer कैसे बनता है। यहाँ हमने दो किलो दूध ले लिया है, इसे गैस पे चढ़ा लिया है। हम इसमें से paneer निकालेंगे। घर ही पे हम paneer निकालते हैं, इससे बहुत ही अच्छा और Tasty मज़ेदार बनता है paneer.
यहाँ मैंने विनीगर लिया है, इसमें चार ढक्कन, तीन चार ढक्कन हम विनीगर डाल लेंगे। डालकर हम paneer निकाल लेंगे। डालकर हम इसे चलाएँगे धीमे आंच पे। यहाँ देखिए मेरा paneer निकल गया है। ये देखिए मेरा paneer निकल गया है। अब इसे हम छान कर निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया अलग-अलग हो गया है, पानी अलग और paneer अलग। ये देखिए मेरा paneer निकल गया है। अब इसे हम छान लेंगे। एक चाय छन्नी लिया है, आप कपड़े में भी इसे निकाल सकते हैं और इस तरह से भी निकाल सकते हैं। ऐसे ही करके हम सारा paneer निकाल लेंगे। मैंने paneer निकाल लिया है और पानी जो है उसे हम हटा देंगे। यहाँ हमने कढ़ाई चढ़ाया है, कढ़ाई में थोड़ा बटर डालेंगे और उसमें हरा मिर्च, प्याज, काजू, बादाम, चार पांच काजू, चार पांच बादाम, हरा मिर्च, टमाटर, प्याज, दो बड़ा प्याज, एक बड़ा टमाटर हम डाल लेंगे और इसको हल्का सा तल लेंगे थोड़ा मुलायम होने तक। यहाँ देखिए हमारा मुलायम हो गया है। इसे हम ठंडा कर लेंगे उलट पुलट करके अच्छी तरह से। इसे मुलायम होने ही तक तलें। उसके बाद हम एक मिक्सर के जार में इसे डाल देंगे। डालकर इसका हम पेस्ट बना लेंगे।
मेरा ठंडा हो गया है और मिक्सर के जार में मैंने डाल दिया। ये देखिए मैंने पेस्ट यहाँ तैयार कर लिया है। ये देखिए एकदम महीन हमने पीसा है। एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे। यहाँ हम घी डालेंगे एक चम्मच। इससे बहुत ही अच्छा बनता है। बड़े चम्मच से एक चम्मच घी। आप बटर भी डाल सकते हैं। इसमें छोटा दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची। उसके बाद उसके बाद हम मसाला डाल देंगे और अच्छी तरह से दो मिनट तक भून लेंगे। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। ये हमने मलाई डाला, गरम मसाला पाउडर, गोलकी ज़ीरा पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, ये सब हम इसमें डाल देंगे और इसे पाँच मिनट और हम भून लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनने के बाद मेरा कलर भी बहुत बढ़िया आएगा। इसे पाँच मिनट तक भूनें। ये देखिए मेरा भून गया है, कितना बढ़िया कलर आया है। अब इसमें हम देखिए अच्छी तरह से चलाकर तेल भी छोड़ दिया है मेरा। इससे भूनने का पहचान आता है, बहुत ही बढ़िया बनता है। अब इसमें हम कस्तूरी मेथी थोड़ा रगड़ के डाल देंगे, इससे खुशबू अच्छी आती है। कितना बढ़िया कलर आया है। अब मैंने जो paneer फाड़ के रखा हुआ था, मैंने उसे पीस पीस काट लिया है। देखिए ये रहा मेरा paneer. अब इसमें हम डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए मैंने पीस पीस काट लिया। थोड़ा पानी डालेंगे, इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ऊपर नीचे। फ्लेम को हम तेज़ कर लेंगे जिससे हमारा paneer पक जाएगा।
डालकर हम दो मिनट तक इसे पकाएँगे धीमे आंच पे। ये देखिए मेरा paneer अच्छी तरह से पक गया है और टूटा भी नहीं है। अब यहाँ मैंने एक करछुल चढ़ा लिया है malai paneer बघारने के लिए। इसमें हमने बटर डाल दिया है, थोड़ा ज़ीरा डाल दिया है और यहाँ हमने चीनी भी डाला है malai paneer में, थोड़ा सा एक चुटकी, इससे टेस्ट अच्छा आता है, थोड़ा मिठास आ जाता है। बघारने के लिए हम दो लाल मिर्च और ज़ीरा ये डाल देंगे। थोड़ा बटर में हम इसे बघार देंगे, ब्राउन होने तक इसे छोड़ देंगे। ये देखिए मेरा ब्राउन हो गया है। अब इसे हम बघार लेंगे। यहाँ हमारा malai paneer तैयार। कितना बढ़िया कलर आया है। ये देखिए कितना Tasty दिख रहा है और खाने में ही बहुत Tasty लगेगा। हमारे इसमें ज़रूर हमारे स्टाइल में बनाएं, बहुत ही Tasty. और कमेंट्स में ज़रूर लिखें कि कैसा बना है। अब इसे हम सर्व करेंगे। ये देखिए मेरा malai paneer. मैंने यहाँ थोड़ा paneer रख लिया था, एक टुकड़ा। इसके ऊपर से हम कद्दूकस करेंगे। यहाँ हम हरा धनिया डाल लेंगे और ऊपर से कद्दूकस करेंगे। ये देखिए मेरा malai paneer बहुत ही Tasty बना है। अब बनाकर खाएं और बताएं कि कैसा बना है। ये देखिए बहुत ही Tasty.